That is rising and setting of sun. सूरज को उगते हुए सबने देखा होगा, बट वहां पे एक जो हमारा रिफ्रैक्शन है उसके कारण एक फिनोमिना होता है। वो क्या है देखते हैं एक बार। देखिए ये सन आपको दिखाई दे रहा है, ये सेटिंग के टाइम का है। उसके कारण क्या है, जो हमारा रिफ्रैक्शन के कारण, due to atmospheric refraction light the sun appears before actual sunrise, यानी कि जब हम एक्चुअल में सनराइज होता है उससे पहले ही दिखाई देने लग जाता है। उदय नहीं हुआ अभी, हमें पहले दिखाई देता है। और इसी तरीके से वो छिप जाता है, जिसको हम कहते हैं सूर्य अस्त हो गया, वहां पे वो अस्त नहीं होता, उसके बाद भी हमें दिखाई देता रहता है। यानी कि ये हो सकता है अस्त हो चुका हो, बट ये हमें अभी भी दिखाई दे रहा है। तो वो क्या है, remains visible after actual sunset. This apparent shift in direction of light rays at sunrise और सनसेट इज 0.5 डिग्री का रिफ्रैक्शन होता है। फिनोमिना बताता हूं क्या हो रहा है यहाँ पे। For that let us consider this is our earth, our planet earth. अब यहाँ पे इसके चारों तरफ एनवायरनमेंट भी है। atmosphere की बात करें तो यहाँ पे ये मान लेते हैं इसका atmosphere है। atmosphere के अंदर एयर है, एयर की डिफरेंट लेयर है और लेयर की हर एक की डेंसिटी अलग-अलग है क्योंकि टेम्परेचर लेयर का डिफरेंट है। तो उस वजह से क्या है कि जब रे ऑफ लाइट हैं उनको, जैसे मान लीजिए ये हमारा सूर्य देवता है, ये सूर्य देवता से जितनी भी लाइटें आ रही है, फॉर एग्जांपल हम मानते हैं कि ये एक रे ऑफ लाइट आई और हमारे एनवायरनमेंट के अंदर एंट्री कर गई बेसिकली, तो यहाँ पे क्या होगा, रिफ्रैक्शन के कारण वो बेंड होगी, टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड होती जाएगी, हर बार बेंड होगी और ये हमें यहाँ पे भी दिखाई देगा। यानी कि कहने का मतलब ये हुआ, फॉर एग्जांपल यहाँ से क्लियर नहीं हो रहा तो एक रे ऑफ लाइट ये थी, जैसे यहाँ से हम बात करते हैं कि इसके बाद की रेज ऑफ लाइट हमें दिखाई नहीं देनी चाहिए थी, बट यहाँ पे जाते हुए भी जो कि रे ऑफ लाइट सीधी निकल जानी चाहिए थी, ड्यू टू atmosphere ये रे क्या हो जाती है, बेंड, और हमें बाद तक दिखाई देती है। ये कितना है, 0.5 डिग्री, जिसके बारे में अभी हमने बात की थी। तो इस 0.5 डिग्री होने की वजह से, ये रिफ्रैक्शन होने की वजह से 2 मिनट सुबह और 2 मिनट शाम को, टोटल 4 मिनट का दिन लंबा हो जाता है इन कंपैरिजन टू नाइट। दिन अपना बड़ा है रात से हमेशा ही, and that is due to the atmosphere. So this is the rising and setting option. इससे रिलेटेड कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं, 2 नंबर का या 1 नंबर का कई बार पूछा जाता है रिफ्रैक्शन से रिलेटेड, तो वो सारे की सारी चीजें आपको देखनी है। क्लियर? रे डायग्राम सारे प्रैक्टिस करके देखनी है उसकी, और जो भी आपको इस तरह के कंसेप्चुअल क्वेश्चन मिले वो सारे भी करके देखें। Thank you very much.